Hello everyone, किस हैं आप लोग, my name is Kumal Vyasa Sharma and I welcome you all to a direct education, straight way to government job. और आज हम पढ़ेंगे 7th schedule के बारे में, हिंदी में कहूं तो सांत्मी अनुसूची के बारे में, जिसमें 3 list दी गई है, union list, state list और concurrent list. इसमें ये बताया है कि center के पास में कौन-कौन से ऐसे topics हैं, जिस पर सिर्फ center ही law बना सकती है, state list में वो subjects दिये हो गए हैं, या फिर मैं कहूं तो वो topics दिये गए हैं, जिस पर state जो है वो law बना सकती है, और concurrent में ऐसे subjects हैं, जिस पर state और center दोनो laws बना सकते हैं, तो आएए देखते हैं इसके बारे में, तो देखे, 7th schedule of the Indian constitution, इसके अंदर में पूरे list दी गई है, article 246 इस बारे में बात करता है, article 246 में सारे rules दिये हुएं कि किस तरह से laws जो हैं, उस particular subject पर बन सकते हैं, और कौन बना सकता है, तो चलिए, इसके बारे में पढ़ते हैं, देखिए, मैंने क्या बोला, तीन list होती है, union list, state list और concurrent list, तो union list में जब सम्विधान बना था, जब यह अनुसूची आई थी, उस time पर 97 subjects थे, जिस पर union जो है, वो laws बना सकती थी, लेकिन अब कितने हैं, 100 हैं, तो currently पूछेगा, तो आप कितना डालोगें, 100, सेम state list में पहले 66 थे, लेकिन अभी current में कितने हैं, 61, तो इसके पांच कहा गया, इसके जो 5 laws हैं, उन्हें concurrent list में डाल दिया गया, यह सोचकर कि उन particular topics पर, जो center है, वो भी क्या कर सकती है, laws बना सकती है, इसलिए concurrent list में पहले 47 थे, लेकिन अब हैं total 52, तो यह आपको मालूम ह होना चाहिए कि किस list में total कितने subjects हैं, जिस पर laws बन सकते हैं, चलिए, अब सबसे पहले पढ़ते हैं union list के बारे में, तो केंदर के पास में जो शक्तिया हैं कि वो laws बना सकती हैं कितने subjects में, तो जैसा कि मैंने कहा था कि पहले थे 97, लेकिन अब कितने हैं total 100, तो center has the exclusive powers to make the laws, कानून बनाने की केंदर के पास में ही विशेश शक्तिया हैं, मतलब वो particular topic पर सिर्फ केंदर ही क्या कर सकती, कोई भी कानून ला सकती है, और ये चीज़ क्या depict करता है, ये depict करता है, एक strong center कि जो केंदर है, वो क्या है, ज्यादा powerful है as compared to state, reason है, हमारा देश क्या है, quasi-federal है, और एक unitary tilt के साथ में, कही न कहीं जो center है, उसके पास में ज्यादा powers है, और इसलिए उनके पास में ज्यादा subjects भी हैं, उनके पास ज्यादा topics भी हैं, जिस पर वो laws ला सकते हैं, और बहुत ज्यादा important subjects होते हैं, जो nationwide आप कह सकते हो, जो importance रखते हैं nationwide, तो वो सारे subjects जो हैं, वो center के अंदर में लाए जाते हैं, तो देखे, all issues that are important for the nation, nation के लिए जो important है, and requires the uniformity of the legislation worldwide, है ना, कि nationwide में जो uniformity चाहिए, कि हाँ, Jammu and Kashmir में भी same law की जरूरत है, वही law आपके महराश्र में जरूरत है, और वही law आपके Kerala में भी जरूरत है, तो nationwide, जिस laws की हमें commonly जरूरत तो उन topics पर कौन law बनाएगा, center law बनाएगे है, ना, तो union list में ही उन्हें क्या किया गया, अगर मैं हिंदी में बोले, तो सभी मुद्धे जो राश्र के लिए महत्वपून है, और राश्र व्यापी कानून की एक रूपता की आवश्रकता है जिसके लिए, तो उन्हें संग करता है, तो वो सब topics जिस पर हमें ऐसा एक मत चाहिए, कि all over India में वही चीज़ चलेगी, तो वो सब topics को specially क्या किया जाता है, union list में डाला जाता है, तो चलिए, वो topics को देख लिएते हैं, कौन-कौन से important topics होते हैं, पहले एक बार topics चार्ट करने से पहले यहां पर एक चीज़ देखिए, 88th amendment लाया गया था और इसके तहत एक नए subject को union list में add किया गया, जो कि था taxes on services, taxes on services मतलब सेवाओं पर कर, restaurant पे आप खाना खाने जाते हैं, आप movies देखने जाते हैं, तो यह सब क्या है, services है, तो यह जो service tax होता है, यह center द्वारा लगाया जाता है, by 88th constitutional amendment act, अब त Now, laws made by the parliament on the subject of the union list can confer powers and impose duties on a state, तो state के उपर में duties लगा सकते हैं, अपनी powers को वो state के उपर में थाप सकते हैं, कौन? जो center होता है, तो parliament जो भी law बनाएगी, तो वो state को माननिय होना चाहिए, भले उन्हें पसंद आए या फिर ना आए, चलिए, अब देखने हैं कौन कौन से topics ह देखिए, अगर मैं यहाँ पिक्चर के हिसाब से बताओ, तो atomic energy, atomic energy plants जो होते हैं, तो भही यह तो all over India का एक ही रहेगा, ऐसा थोड़ी ही, different states के different atomic plants होंगे, तो यह पूरे देश का एक रहेगा, इसलिए इससे related जो भी कानून है, यह कौन बना सकता है, center बना सकता है, अगर मैं बात करूँ, defense की, तो defense भी all over India में एक ही defense रहेगा, ऐसा तो नहीं है कि हर state के लिए अलग-अलग defense हो, तो because एक ही defense है, तो इसलिए इसका यह किसमे जाएगा आपका union list में, कि एक ही law बनेगा all over India के लिए, अगर मैं बात करूँ, railways, तो railways भी government के हाथ में है, है ना, railway भी आपकी एक ही है पूरी जगब में, तो इसका भी अधिकार किसके उपर है, center के उपर में है, है ना, इसका अधिकार, तो center चाहे तो इस पर rules बना सकती, समझाया, atomic energy, defense, railways, आगे बढ़ते है, citizenship, अभी NRC आया था, CA आया था, तो citizenship पर किसने law बनाया, parliament ने लो बनाया, क्योंक यह फोटो में आपको समझ आ रहा होगा, यह क्या है आपका highways, तो highways से related जो भी laws रहेंगे, यह भी कौन बनाएगी, center बनाएगी, यहाँ पर देखिए, यह है आपका port, जितने भी इंडिया में ports हैं, तो यह सब भी किसके control में होते हैं, center के control में, और center के पास में ही यह पाव चल रही है, right, तो center has the power कि वो banking से related laws लेकर रहा है, post office, post office से related भी सारी चीज़े center के पास होती है, and same is the stock exchange, stock exchange से related भी चीज़ें किसके पास में होंगी, center के पास में, bombay stock exchange, national stock exchange, तो यह सब control में आते हैं, किसके, center के, share market बोलते हैं, जिसे, communication, communication से related भी सारी चीज़े, 4G, 5G, जो चल रहा है, तो यह सब क्या है, communication, internet है, तो इस पर laws कौन बनाएगा, center बनाएगा, तो कि all over India के लिए आप कोई common चीज़ चला नहीं है, then अगर मैं बात करो, insurance की, तो insurance से related भी जो laws लाने होंगे, तो यह सब center लेकर आएगी, और international relations, यह कुछ important है, देखिए, है तो hundred, पर hundred तो यहां पर बताना नहीं हो पाएगा, लेकिन यह कुछ important है, जो repeatedly आपको exams में पूछे जाते हैं, तो international relations, और देखिए, अगर ऐसा कोई question आता भी है, जब भी exam में, तो आप खुद भी एक चीज़ को सोच सकते हैं, जब आप news देखते हैं, या something, तो आपको खुद समझाता होगा कि ओके, इस particular topic पे क्या हो रहा है, कि Parliament ही laws बना रही है, बहस बाजी किस में हो रही है, पार्लेमेंट में हो रही है, एक particular bill को लेकर, किसी act को लेकर, किसी law को लेकर, तब उससे आपको connect कर सकते हो, कि हाँ, यह particular चीज़ जो है, यह particular subject जो है, यह union list में आती है, क्या फिर state list में आती है, चलिए, आगे बढ़ते हैं और देखते है state list के बारे में, अब देखे, अगर मैं बोलो state list, तो 61 है आज की date में, subjects, जिसके ऊपर में state क्या कर सकती है, laws बना सकती है, पहले कितने थे, 66 थे, तो laws can be made on the subjects by the state government, कि पूरी तरह से, राज्य सरकार के पास में यह अधिकार होता है, कि वो क्या कर सकती है, इस पर law बना सकती है, इसमें center अपना tongue नहीं याड़ाएगा जादा, अब article 249 में, लेकिन क्या दिया गया है, देखिए, article 249 काफी important है, इसमें, पार्लेमेंट को यह power है, कि वो state subject जो होते है, है न, state list के अंदर में, जो state के यह subjects है, उस पर भी क्या कर सकती है, पार्लेमेंट भी law ला सकती है, लेकिन उसके कुछ conditions है, क्या है, उनको देखेंगे हो, तो यह चीज़ समझ में है, subject enumerated in the state list in the national interest, लेकिन वो national interest होना चीज़, मतलब राश्रहित, तो राश्रहित में, राजिसूची में उल्लेखित, किस किसी भी विशेक के संबंद में कानून बनाने की संसद की शक्ती, तो संसद के पास में यह शक्ती है, कि वो कानून बना सकती है, राजिसूची के किसी भी topic के उपर में, राश्रहित के लिए, यह sentence को आपको याद रखने है, तब समझाएगा, तो यह किस article के अंदर दिया चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखिए, तीन कंडिशन आपको मालू होने ची कि कब सेंटर जो है, पार्लिमेंट जो है, वो स्टेट लिस्ट पर लॉस बना सकती है, तो इसके तीन कंडिशन है, पहला क्या है, अगर राज्य सभा ने कोई resolution पास किया, देखिए, राज्य सभ हाने अगर कोई संकल को पारित किया है, किसी resolution को पारित किया है, कि इस particular topic पर हम चाहते हैं, कि भले ही वो states list का कोई topic हो, लेकिन उस पर कौन कानून बनाए, पार्लिमेंट कानून बनाए, तो कानून बन सकता है, दूसरा condition कि अगर national emergency लग गई, पूरी की पूरी तरह से अपन topics होंगे, state list के, उस पर सिर्फ center का अधिकार हो जाता है, पूरी तरह से national emergency में क्या होता है, अपका centralization हो जाता है, पूरी पावस एक particular person के पास हो जाती है, थर्ड, when two or more states, अगर दो या दो से अधिक states ने कोई resolution को पास किया है, अपने खुद के विधान सभा, विधान परिश में, अगर दो या दो से अधिक states में कोई resolution पास किया है, और पारलियमेंट से ये request की है, कि state के अंदर में, state list के अंदर में, जो भी subject है, उस पर आप कानून बनाओ, ठीके, पारलियमेंट खुद से नहीं बनाएगा, जब दो या दो से अधिक states जो है, वो क्या करेंगे, इस दो या अधिक राज संसद से राज सूची के तहट विशियों पर कानून बनाने का अनुरोब करते हुए, एक प्रस्ताव पारित करते हैं, इस टैम पे क्या होगा, फिर पारलियमेंट क्या करती है, सेंटर क्या करती है, लौ बनाती है उस particular subject में, इसकी मैं PDF आपको प्रोव कर सकते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब देखो, यहाँ पे एक चीज़ समझो, अब जैसे ही स्टेट के लिए पारलियमेंट ने लौ बना दिया, अब क्या होगा, और स्टेट रेजूशन को क्या किया था, पास किया था, यह चीज़ आप याद रखेगा है, इस ओनल अगर किसी और राज्य को भी वही लौ अपनाना है, तो अपना सकता है, लेकिन फिर उस राज्य को क्या करना होगा, एक रेजूशन पास करना होगा, बस एक प्रस्ताव पारित करने के बाद में दूसरे स्टेट भी उस पर्टिकुलर लौ को अपने राज्य में यूज कर स सकते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब अब पार्लियमेंट ने जो लौ बनाया है, अब एक समय आने के बाद हो सकते हैं कि उस लौ को खतम करना हो, या अमेंड करना हो, तो राज्य सरकार खुद से भी कर सकती है, लेकिन पार्लियमेंट के पास ही में अधिकार होगा, उस particular law को amend करना या फिर repeal करना हटाना लेकिन states के पास में वो powers नहीं होगी कब दो condition है पहली condition क्या है for the implementation of the international agreements अगर कोई international agreements हो रहे हैं और कहीं न कहीं वो law अगर आपका एक बाधा बन रहा है for example बन रहा है अगर बाधा तब सिफ पार्लियमेंट ही है कि वो उस law को क्या कर सकती है amend कर सकती है या repeal कर सकती है state के पास में वो powers नहीं होगी है आपने तो law बनाने की power दे दी ना पार्लियमेंट को अब उनकी मर्जी वो जो भी करें आपको क्या टेंश या तो आपको पहले खुद ही law बना लेना था दूसरा during president's rule प्रेसिडेंट टूल मतलब क्या होता है state emergency तो अगर एक particular state में अगर प्रेसिडेंट्स रूल लगा दिया गया तो उसके अंदर के जितने भी laws रहेंगे तो वो law बनाने की शक्ति किसके पास आजाएगी पार्लेमेंट के पास में आजाएगी तो ये तीन condition आपको पता होने चाहिए कि पार्लेमेंट कब-कब law जो है वो बना सकती है state list के अंदर जो subjects है उसके लिए और जब वो laws बना रही है तो वो किस तरह से amend या repeal हो सकते हैं चलिए अब देखते हैं कि वो कौन-कौन से list है ज वैसे center वाले, तो center में importance कौन से वाले subjects थे जो कि nationwide एक होने चाहिए जो important रहे, defense obviously all over India एक ही defense होगा वैसे, लेकिन state list के अंदर में जो subjects हैं वो हमेशा एक individual की rights को एक local responsibility को देखते हुए रखा जाते हैं, उन subjects को, जो कि क्या है matter of interest and local importance हो, जिनकी है ना, और 20 ऐसे subjects हैं जिस पर state legislature क्या कर सकती है, taxes लिवाय कर सकती है, देखेंगे कौन-कौन से subjects हैं, उनको भी अभी देखेंगे, यहाँ पर एक और important चीज जो आपको यादत ना है, 69th constitutional amendment act of 1991, अब देखें, इस सम्विदान संचोधन के तहट क्या हुआ, special provisions दिये गएं किसको national capital को, national capital Delhi, तो Delhi के पास में powers भी हैं, और उनकी powers को छीन भी लिया गया, क्या है, state list के अंदर में तीन topics होते हैं, public order, police and land, तो इस पर राज्य चाहें तो क्या कर सकता है, कानून बना सकता है, क्योंकि वो राज्य की सूची में दिया गया है, लेकिन दिल्ली में ऐसा नहीं है, दिल्ली में यह जो तीन particular topics हैं, इस पर राज्य अपना अधिकार नहीं रव सकता है, इस पर राज्य अपने कानून को नहीं बना सकता, यह तीनों पर कानून कौन बना सकता है, सिर्फ पार्लेमेंट बना सकता है, फॉर दिल्ली, याद रखेगा, डेली के लिए, यह हुआ था आपका 69th Constitutional Amendment Act of 1991 के तहत तो देखो बच्चो, laws cannot be made by the Delhi government, ठीक है, Delhi government तीन ऐसे subject हैं, जिस पर laws नहीं बना सकती, भले ही वो subject आपके state list के अंदर आते हैं, फिर भी, कौन-कौन से हैं, मैंने बता दिया आपको तीनों, यह देखिए, यह तीन है, पिक्चर से आपको समझ आ रहा होगा, public order, obviously बहुत ज और जब लोग पहुँच गए जंतर मंतर, तो कहीं न गई, police को उनको रोकना पड़ेगा, तो अगर यह state के हाथ में रहेगा, तो center को पहले state से permission लेनी पड़ेगी, और वो बहुत बड़ा process हो जाता है, तो इसलिए public order, police, और third है आपका land, तो यह तीन से regarding, कोई भी laws जो है, वो Delhi government नहीं बना सकती, इस पर कानून कौन बनाएगा, parliament बनाएगा, इसके अलावा देखते हैं, और कौन-कौन से topics हैं, जो subject list के अंदर में आते हैं, बस यह तीन आपके exception हैं, यह subject list के अंदर में, लेकिन इस पर कानून कौन बनाएगा, center बनाएगा, सिर दिल्ली के लिए, अब देखिए, public health, अगर मैं बात करूँ, public health की, public health, तो अभी जो corona चल रहा है, तो मतलब इस से regarding जितने भी laws हैं, तो यह कौन बनाएगा, यह state के पास में यह powers हैं, कि वो क्या करें, laws बनाएगा, sanitation, sanitation, स्वच्छता, तो इससे भी related laws कौन बनाएगा, क्योंकि यह देखिए, यह particular person के interest के लिए है, है ना, इसका nation से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन, मतलब उनसे भी है, as a center भी है nationwide, लेकिन एक particular person healthy रहेगा, वो ज्यादा ठीक है ना, तो इसलिए उस पर ज्यादा focus कौन कर इसलिए का state laws करेंगे, third है आपका betting and gambling, betting and gambling, तो इससे related भी laws कौन बनाते है, state government बनाती है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, यह तो मैंने आपको बताई दिया, public, order, police, और land, यह तीन भी आपके state subjects के अंदर आते हैं, then आएगा आपका fisheries, one second, fisheries, agriculture, देखिये farm rule आया था, agriculture पूच सकता है, तो भले ही देखिये, farm पर rules बनाया, किसने, parliament ने बनाया, लेकिन agriculture जो है, यह किस के अंदर आता है, यह आता है, आपका state list के अंदर में पूच सकता है, इसके अलावा water, तो यह तीन भी हैं, जो कि किस में आएंगे आपके state list में, कुछ important बता रही हूं मैं, तो यह रहें आपके state subjects के, अब देखते हैं, concurrent list, क्या होती, समवर्ती, सूची जिसे कहते हैं, हिंदी में कहेंगे समवर्ती, जिस पर कानून दोनों बना सकते हैं, center भी बना सकते हैं, state भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें जो center बोलेगा, वही क्या होएगा, आपका मानले होगा, तो इसके अंदर कितने subjects हैं, अभी 52 हैं, पहले 47 थे, लेकिन बार में state list से, पांच subjects को हटा कर समवर्ती मतलब concurrent list में डाल दिया गया, तो वो कौन-कौन से हैं, तो वो है आपका education, शिक्षा, forest, jungle, protection of wild animals and birds, इनके protection, weights and measures, कौन से use होंगे, administration of the justice, जो lower courts होते हैं, high court और supreme court को छोड़, उसमें किस तरह से administration किया जाएगा, कानून का यह सब, तो यह 5 topics जो हैं, यह by 42nd Constitutional Amendment Act of 1976, मेरी life classes चलती है, हर alternate days में at 9.30 a.m., उसे देखिये, वहाँ पे मैंने questions के साथ में detailing भी बताई, और मैंने वहाँ आपको बताया है, कि 42nd Amendment Act कितना important है, इंदरा गानी जी के द्वारा कराया गया था, और बहुत सारे changes किये गयते हैं, that is the reason, इसे mini constitution भी कहा जाता है, तो यह 5 ऐसे subjects हैं, जिन्हें transfer कर दिया गया, state से इसको transfer करके concurrent list में डाल दिया गया, कि अब उस पर कौन कानून बना सकता है, दोनों को हग है, center को भी हग है और state को भी हग है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, concurrent list जो है, यह हमने borrow कहां से की है, concurrent list को हमने Australia से borrow किया है, constitution और Australia, यह भी exam में कई बार पूछा गया है, कि समवर्थी सूची को किस देश के समविधान से लिया गया है, तो वो Australia से लिया गया, याद रखिएगा, center government और state government, दोनों के पास में यह powers हैं कि वो क्या कर सकते हैं, laws बना सकते हैं, और एसे तीन सबजेक्ट हैं जिस पर state और center दोनों taxes ले सकते हैं, मतलब concurrent list के अंदर में ऐसे तीन सबजेक्ट हैं, जिसके ऊपर में taxes लिये जा सकते हैं, center और state दोनों के बारा, in case of conflict, अगर कोई law बनता है और अगर state और center दोनों के बीच में कोई conflict हो जाती है, लो बनाएगी वही मानने होगा, यह ना, prevails, वैसे law नहीं होता है, actually यह कहना चाहिए, कि जो center बोलेगा, अगर center को यह लगता है कि state के द्वारा जो law बनाया गया है, वो ज्यादा effective है, तो उसे मानने दिया जाएगा, और अगर center का सही रहेगा, तो center को अपना ही चलाएगा फिस center, तो इसलिए यह कहा जाता है कि center government के जो laws हैं, वही क्या करेंगे, prevail करेंगे, क्योंकि हमारे में क्या है, जो center है, that is more powerful than the state, I hope आपको यह चीज़ समझ में आई होगी, चलिए, कुछ ऐसे topics देखते हैं, जिस पर, जो concurrent list के अंदर है, और जिस पर यह दोनों क्या कर सकते हैं, laws बना सकते हैं, तो जैसा कि मैंने बताया education, तो देखिए, अभी new education policy आई थी, तो इस पर, क्या हुआ, parliament ने अपने laws बनाए, आप देखिएगा, state भी laws बनाती हैं, अपनी अलग-अलग states जो है, वो अलग-अलग तरीके से education पर policies लाती रहती है, तो it depends कि, किसको आपको चलाना है, then forest, forest पे भी हग दोनों का है, because कही ना कही है, किस से regarding है, यह है regarding आपके environment से, और environment आपका nationwide program होता है, then trade unions, trade unions, जितने भी trade unions हैं, तो इस पर भी कौन बना सकता है कानून, center और state दोनों, marriage, marriage, अभी बहस भी चल रही है, कि यह जो marriage, कि जो age है girls की, तो उसे बढ़ाया जाए, जो 18 ने उसे बढ़ाया कर 21 किया जाए, तो कितना सही है या कितना गलत है, तो इस पर भी बहस चल रही है, तो यह किसका part वह ही concurrent है, center और state दोनों इस पर लोग बना सकते हैं, then adoption, adoption अगर करना है, इसके अलावा wildlife, birds और wildlife का protection, birds and wildlife protection, इसको क्या किया था, 42nd amendment के बाद में इसको इसमें ले आयाए थे, concurrent list में, पहले यह state list के अंदर में था, क्योंकि यह भी कहीना कहीना पर nationwide है, कि important चीज हो जाती है, तो इस पर दोनों लोज बढ़ा सकते हैं, जब भी question आपको exam में आएगा, आपको कहीना कहीन सोचना पड़ेगा, कि क्या हो सकता है, आप news देखिए, आपको खुद पता चल जाएगा, बहस, news यह सब जब देखोगे, अपने आप आपका दिमाग खुलेगा, इसलिए मैं हमेशा किये कहती हूँ, कि read polity from politics, politics देखिए, आपको आपको यह तीनों चीज़ें समझ में आई होँगी, यह तीनों लिस्ट कैसे होती है, 7th schedules क्या होते हैं, कोई भी doubt रहे तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं, और बताइए कि यह आपको lecture कैसा लगा, क्या improvements चाहिए, और कौन-कौन से important topics हैं, जो आप चाहते हैं, मैं आपके लिए उस पर विडियो लेकर आओ, सब तक के लिए thank you very much and keep learning.